Well guys, मैं हूं हेमंत कुमार आर्या और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपना खुद का एक machine learning का एक प्रोग्राम बना सकते हो और उसकी हेल्प आप अपने खुद के प्रोजेक्ट्स में आप ले सकते हो। तो आज की इस वीडियो में हम जो मॉड्यूल यूज करेंगे वो होगा scikit learn और जो डाटा सेट होगा वो होगा आइरिस डाटा सेट, ताकि इस एग्जांपल से मैं आपको बता सकूं कि कैसे जो है हम अपने खुद का एक machine learning प्रोग्राम बना सकते हैं और कैसे उसको हम ट्रेन करेंगे और कैसे हम उससे जो है चीज़ों को प्रेडिक्ट करेंगे। ठीक है, तो ये artificial intelligence का जो ये प्रोग्राम है इसमें हम machine learning algorithms को यूज करेंगे। तो वो एल्गोरिथम कौन कौन से होंगे? Decision tree, support vector machine और लॉजिस्टिक रिग्रेशन, ठीक है, या linear regression जो है हम यूज करेंगे आज के इस वीडियो में। तो ज़्यादा देर ना करते हुए चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे और आज का ये प्रोजेक्ट स्टार्ट करते हैं। वेल गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप अपना खुद का एक machine learning प्रोग्राम आप बना सकते हो। इस इस प्रोग्राम में हमारा जो टारगेट होगा या हमारी जो प्रॉब्लम है वो ये है कि हम जो है एक डाटा सेट ले रहे हैं इंटरनेट से जिसका नाम है आयरिस फ्लावर डाटा सेट। ठीक है, ये सामने मैंने विकीपीडिया का पेज खोला है, आप देख सकते हो। ठीक है, इस डाटा सेट में होता क्या है एक्चुअली, इसमें जो है एक फ्लावर होता है आयरिस, जिसकी तीन जो है स्पीसीज होती है। ठीक है, एक आयरिस सेटोवा सेटोसा होती है और एक आयरिस वर्सिकलर होती है और एक होती है आयरिस वर्जनिका। ठीक है, ये तीन इसकी जो है अलग अलग स्पीसीज है। ठीक है, अब हमको क्या करना है, इसमें से इन तीनों को क्लासीफाई करना है। ठीक है, हमको इसकी पेटल लेंथ दी गई है, ठीक है, विड्थ दे रखी है, इस सेपल लेंथ और पेटल विड्थ, ऐसा करके हमको सब सारी डिटेल जो है इनकी दे रही है। ठीक है, इन चीज़ों से जो है हमको क्लासीफाई करना है कि वो कौन सा फ्लावर होगा। ठीक है, तो आप यहाँ पे जैसे जैसे देख सकते हो, ठीक है, इसकी एक अलग लेंथ है, इसकी एक अलग विड्थ है, इसकी जो पेटल्स है इसके। ठीक है, वैसे सेम इसका भी है, इसका एक अलग लेंथ है और एक अलग विड्थ है इसकी, यहाँ पे इसका भी एक अलग लेंथ है और एक अलग विड्थ है। तो इस तरह हमको ऐसा बहुत सारा डाटा सेट हमको दे रखा है। ठीक है, कि अगर इतनी लेंथ है, इतनी विड्थ है, इतनी लेंथ है, इतनी विड्थ है, तो हमको जो है ये हमको ये वाला फ्लावर मिलेगा। तो ऐसे हमारे पास एक डाटा सेट है। ठीक है, इस डाटा सेट को आप डाउनलोड कर सकते हो you see आई की जो वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट, यहाँ से जो है ऑफिशियली लॉन्च हुआ है, तो आप यहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, archive dot I C S dot U C I dot E D U slash M L data set slash iris. ठीक है, आपको यहाँ से डाउनलोड करना है इसे, आप गूगल में सर्च करके भी डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, आपको जो है यहाँ आपको आप देख सकते हो कि हमको उसमें क्या क्या दे रखा है। सेपल लेंथ दी गई है, सेपल विड्थ दी गई है, पेटल लेंथ दी गई है, पेटल विड्थ दी गई है, सब सेंटीमीटर्स में है। ठीक है, और जो क्लास वो कौन कौन सी है जो अभी मैंने बात की थी, आयरिस सेटोसा, वर्सिकलर और वर्जिनिका। ठीक है, ये हमको तीन क्लासेस दे रखी है, आपको आप देख सकते हो। ठीक है, हमें क्या करना है, इन तीनों को क्लासीफाई करना है। तो हम क्या करेंगे, एक मॉड्यूल होता है पाइथन में, उसका हम कहते हैं sklearn. ठीक है, इसमें पहले से ही प्री बिल्ट जो है machine learning के कुछ एल्गोरिदम्स हैं जिसको हम अपने इस machine learning प्रोग्राम में हमसे यूज करेंगे। ठीक है, सिंपल आपको विंडोज़ are दबा के आपको सी एम डी ओपन करना है और यहाँ आपको लिखना है P I P install ठीक है। P I P install sklearn. अगर आपके पास एनाकोंडा एनवायरनमेंट है, आपने पहले से एनाकोंडा इंस्टॉल कर रखा है तो आपके पास ये पहले से ही होगा, ठीक है। मेरे पास ही पहले से ही है तो मैं इसको इंस्टॉल नहीं करूँगा, आप इसे इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। अब जो है जब आपका इंस्टॉल हो जाएगा then उसके बाद जो है हम यहाँ पर जो है इसका प्रोग्रामिंग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास सबसे पहले डाटा सेट डाउनलोड होना डाउनलोडेड होना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास जो डेटा सेट है पहले से ही डाउनलोडेड है, ठीक है। तो ये पहले से मेरे पास डाउनलोडेड है, ठीक है। अब क्या करना है आपको, इसको डाउनलोड करके इस डायरेक्टरी में आपको जो है अपना जुपिटर नोटबुक आपको खोल लेना है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे खोला है, आप देख सकते हो, ठीक है। यही देखिए आपको दो फाइल है यहाँ पे, ठीक है। वही डायरेक्टरी है आयरिस विद एम एल करके मैंने फोल्डर बनाया है, उसके अंदर ये जो है सी एस वी नाम की एक फाइल है जिसके अंदर जो है ये आयरिस वाला जो डाटा सेट है वो है, ठीक है। डाउनलोड किया है मैंने। आपको करना है, आपको यहाँ पर एक नई पाइथन फाइल आपको खोलनी है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं खोलता हूँ इसे। अब आप देख सकते हो यहाँ पर एक नया पाइथन फाइल मैंने आपको खोल दिया है, ओके। तो ये खुल चुका है। अब क्या करना है, आपको इसको डबल क्लिक करके आपको रीनेम कर लेना है। तो इसे रीनेम कर लेता हूँ मैं, ठीक है। तो आयरिस विथ एम एल, ठीक है, machine learning प्रोग्राम एक हम बना रहे हैं, ठीक है। आपको रीनेम कर रहे हैं, ठीक है। से तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर लिखना है आपको import numpy numpy as N P, ठीक है। सर आपको पहले कुछ जो मॉड्यूल्स हैं वो आपको जो है पहले इंपोर्ट करने हैं, ठीक है। तो उसमें से ये हो गया numpy हो गया, और यहाँ पर जो हमारे पास है पांडास, वो आपको इंपोर्ट कर लेना है, ठीक है। स्पेलिंग का ध्यान रखना, इससे काफ़ी चीज़ें गलत हो जाती है, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, फ्रॉम sklearn import. अब देखो हमको कौन कौन से पैकेज इंस्टॉल करने हैं, हमको सॉरी इंपोर्ट करने हैं, वो आपको इसमें बताते जा रहा हूँ धीरे धीरे, ठीक है। तो आपको मैट्रिक्स जो है sklearn से आपको इंपोर्ट करनी है। Then आपको क्या करना है, लॉजिक linear regression नाम का एक मॉड्यूल होता है जो जो कि एक machine learning एल्गोरिदम है, ठीक है। सिंपल एक फंक्शन होता है, आपको उसे मॉडल तैयार करना होता है और आपका जो है सीधा वो तैयार हो जाएगा। तो आपको कैसे इंपोर्ट करना है, from sklearn dot linear model import linear regression, ठीक है। स्पेलिंग का तो काफ़ी अच्छे से आप ध्यान रखना, क्योंकि छोटी छोटी चीज़ें गलत हो जाती है। जैसे मैं एल जो है कैपिटल है, आर भी कैपिटल है, ठीक है। तो इसको देखते रहना बीच बीच में। फिर आपको दोबारा लिखना है from sklearn import S V M, ठीक है। S V M stands for support vector machine. Next आपको करना है from sklearn dot tree import, आपको इंपोर्ट करना है डिसीजन ट्री क्लासीफायर, ठीक है। डिसीजन ट्री क्लासीफायर क्या होता है, इसमें हम अलग अलग जो है ट्री के हिसाब से, मतलब कि एक ट्री जैसे ट्री की ब्रांचेस होती है बिल्कुल वैसी जो है हम इसमें अपने जो एल्गोरिदम को है वो ट्रेन करेंगे, ठीक है। फिर आपको इंपोर्ट करना है from sklearn dot model selection import. इससे हम क्या इंपोर्ट करते हैं, जो नई वर्जन्स हैं sklearn के, यहाँ से इंपोर्ट करेंगे क्या, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट, ठीक है। अगर आपका ये काम नहीं करता तो आपको कहाँ से इंपोर्ट करना है, sklearn dot cross validation, फिर वहाँ से आपको इंपोर्ट करना होगा ट्रेन टेस्ट स्प्लिट। लेकिन जो नए अगर नया आपने इंस्टॉल किया है अभी तो आप ऐसे इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है, ऐसे इसको sklearn dot model selection से। फिर आपको ये आयरिस नाम की फाइल जो है आपको डाउनलोड कर लेनी है, जहाँ से मैंने वेबसाइट आपको बताई थी, ठीक है, U C I machine learning repository से। और फिर आपको जो है वो आयरिस नाम का वेरिएबल में आपको जो है डाल देना है, ठीक है। जैसे मैं आपको डाल रहा हूँ, आप देख सकते हो iris is equals to P D dot read C S V, ठीक है, सी एस वी फाइल होती है iris dot C S V, क्योंकि इसी डायरेक्टरी में जिस डायरेक्टरी में मैं पाइथन फाइल बना रहा हूँ, ठीक है, तो उसी डायरेक्टरी में वो फाइल रखी है मैंने। फिर आप इसमें लिख सकते हो आयरिस डॉट डिस्क्राइब करके आप लिख सकते हो, ठीक है। जैसे मैंने लिखा, आप देख सकते हो नीचे से यहाँ आपको देखो आप कितने सारी डिटेल्स हैं, sepal length, sepal width, sepal petal length and petal width, ठीक है। ये सारी जो है उसकी डिटेल्स जो है हमको बताती है कि अगर जो पत्ता है उसकी लेंथ इतनी है, उसकी इतनी है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो ये थोड़ा सा आगे खिसक चुका है क्योंकि आपको ये बाउंड मेथड वगैरह लिखा गया, तो ये थोड़ी जो ऊपर के जो टाइटल है वो उधर खिसक गए हैं, वरना वही है, ठीक है। तो डॉट हेड से आप देख सकते हो इसे, नीचे मैं आपको दिखाता हूँ इसमें, ठीक है, ये नीचे जो दिखाता हूँ यहाँ पे आप देख सकते हो स्पीसीज है यहाँ को, ठीक है। मतलब स्पीसीज जो थी वो टेबल के बगल में ही था, लेकिन वो नीचे प्रिंट हो गया है। तो उसमें स्पीसीज लिखी है कौन कौन सी है वो, ठीक है। जैसे सेटोसा की है, वर्जेनिका की है, कि अगर इतनी लेंथ है इतनी विड्थ है तो कौन सा है, सेटोसा है या फिर वर्जेनिका है, ऐसे करके ये टेबल बनी हुई है, ठीक है। तो फिलहाल मैं तभी डिस्क्राइब करके ही लिख लेता हूँ, ठीक है, सॉरी डिस्क्राइब करके लिखता हूँ आपको, तो यहाँ आपको दिख जाएगा, ठीक है। ये इसमें बस वो प्रिंट नहीं हो पा रहा है स्पीसीज वाला, ठीक है। अब नेक्स्ट आपको क्या करना है, आपको आपको जो है ट्रेन और टेस्ट नाम के दो वेरिएबल बनाने हैं, और आपको ट्रेन टेस्ट स्प्लिट से आपको क्या करना है, अपना जो आयरिस का जो डाटा है जिसमें हमने ये सी एस वी फाइल डाली है उससे जो है हमको स्प्लिट करना है, ठीक है। उसको स्प्लिट करना है दो भागों में। एक तो वो पार्ट होगा जिससे हम अपने machine learning एल्गोरिथम को हम सिखाएंगे कि कितनी विड्थ और कितनी लेंथ के साथ जो है हमारा कौन सा स्पीसीज होगा आयरिस फ्लावर का, ठीक है। तो हम इसको पच्चीस परसेंट में जो है तोड़ देंगे, ठीक है। मतलब कि जो पच्चीस परसेंट है वो हमारा टेस्ट साइज होगा जिसमें हम टेस्ट करेंगे कि कैसा काम कर रहा है। बाकी की जो रेस्ट है वो ट्रेनिंग सेट होगा हमारा, जो आप देख सकते हो स्क्रीन पे। तो आप देख सकते हो स्पीसीज भी प्रिंट हो रहा है, आप देख रहे हो यहाँ पर को कितनी विड्थ पे सेटोसा होगा, कितनी विड्थ और लेंथ पे वर्जनिका होगा, ये सब चीज़ जो है आपको दे रही है, ठीक है। तो ये हमारा कौन सा है, ट्रेनिंग वाला सेट है जिससे हम अपने मॉडल को जो है ट्रेन करेंगे, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पर। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जैसा आप देख सकते हो ये यहाँ पर हम लिखेंगे अब टेस्ट, जो हमने दो भागों में इसको तोड़ा था, तो टेस्ट आप देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है, सॉरी टेस्ट लिखते हैं आपको। अब आप इसे प्रिंट कीजिए यहाँ पर, अब देख सकते हो आप टेस्ट में देखिए आप काफी कम है मतलब डेटा सेट, लेकिन है तो वही वही चीज है कि कितने लेंथ पे कौन सा है। अब हम क्या करेंगे, इसको और ब्रेक करेंगे। ये जितनी जो लेंथ और विड्थ वगैरह दे रखी है दोनों में, इसको हम फीचर्स बोलते हैं, और जो स्पेसिस है इसे हम लेबल बोलते हैं, ठीक है, जो हमें प्रेडिक्ट करनी होगी बाद में। मतलब जैसे ये विड्थ वगैरह तो फीचर्स हो गए सारे, विड्थ लेंथ जितनी भी है, तो ये फीचर और विड्थ, फीचर और लेबल को हम अलग अलग करेंगे, मतलब इनको दो अलग अलग टेबल बनाएंगे। तो हम इसको स्प्लिट करेंगे कैसे, ट्रेन एक्स, एक्स में क्या होंगे फीचर्स, मतलब कि उसकी लेंथ विड्थ वगैरह वगैरह जितनी भी है, तो हम वो डालेंगे। अब हम उसको एक एक कॉलम कॉलम करके उठाएंगे, ठीक है। आप कॉलम के नामों पर पढ़ सकते हो, ठीक है। तो पहले कॉलम का नाम क्या है, जैसे sepal width, sepal dot length, सेपल डॉट लेंथ जो है पहले कॉलम का नाम है, फिर सेम ऐसी दूसरे का नाम और आपको लिखना है आपको सेपल विड्थ, ठीक। फिर आपको ऐसे करके और लिखना है, आपको लिखना है सेपल पेटल लेंथ, फिर आपको लिखना है पेटल विड्थ आपको लिखनी है, ठीक है, पेटल लेंथ, और फिर उसके बाद आपको लिखना है पेटल विड्थ। ये आपको क्या, हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, वो जो ट्रेन एक्स है उसमें हम क्या कर रहे हैं, स्पीसीज वाला जो लेबल है हमारा जो लास्ट में जिसमें वर्जेनिका सेटोसा वगैरह लिखा है उसको छोड़ के बाकी सारी चीजें हम ट्रेन एक्स में डाल रहे हैं। मतलब जो ट्रेनिंग सेट था उसमें से हमने कुछ चीज निकाल के ट्रेन एक्स में डाल दी। और ट्रेन वाई, ट्रेन वाई क्या हुआ, ट्रेन वाई जो, जो हम ट्रेनिंग जो हमारा जो सेट था उसमें से जो स्पीसीज लास्ट वाला जो लेबल है जिसे हम कह रहे हैं टारगेट हम जिसे कहते हैं, ठीक है, टारगेट, उस टारगेट को हम क्या कर रहे हैं ट्रेन वाई में डाल रहे हैं, जिसमें जो है लिखा हुआ कि सेटोसा है, वर्सी कलर है, वर्जेनिका है, कौन सा है, ठीक है। सेम हम क्या करेंगे इसको टेस्ट के लिए बनाएंगे, ठीक है। तो पहले हम दिखा देता हूँ आपको कैसा वर्क है। देखो ट्रेन एक्स प्रिंट करा हमने, आप देख सकते हो कि आपको केवल स्पीसीज के अलावा, मतलब स्पीसीज को छोड़ के बाकी चार जो कॉलम्स हमारे वो प्रिंट हो चुके हैं। जो sepal length, sepal width, sepal petal length, petal width है, इसमें स्पीसीज को छोड़ के बाकी सारी चीजें प्रिंट हो चुकी है। आप देख सकते हो इसमें से स्पीसीज वाला जो कॉलम वो हट चुका है। सेम ऐसे हमको क्या करना है, ट्रेन वाई को प्रिंट करना है। अब आप देख सकते हो इसमें केवल जो है ये वर्जेनिका वर्सिकलर जो केवल जो टारगेट हमारा वो है इसमें केवल, ठीक है। नेक्स्ट हमको क्या करना है, सेम ऐसी सेम हमको टेस्ट को भी स्प्लिट करना है दो भागों में, ठीक है। एक फीचर्स वाले में टेस्ट एक्स से डिनोट करेंगे जैसे हम आ, जितने भी अगर आप अपने लिए जितने भी आप machine learning एल्गोरिथम के लिए आप डाटा तैयार कर रहे हैं तो आपको ये ट्रेन एक्स और ट्रेन वाई ऐसा करके आपको इसको स्प्लिट करना ही पड़ता है ताकि ये जो है आसान हो जाए हमारे लिए। सेम आपको वैसे सेम उसकी तरह आपको आपको पेस्ट कर लेना है इसे कॉपी करके। अब अब क्या होगा, टेस्ट एक्स में भी जो है क्या होगा, स्पेसिफिक जो टारगेट है उसके अलावा जो फीचर्स थे वो सब टेस्ट एक्स के अंदर आ जाएंगे, टेस्ट के केवल, हाँ टेस्ट डेटा सेट के। अगर आपको वीडियो समझ में नहीं आ रही होगी बीच बीच में तो आप उसको वापस से पीछे जाके आप उसको जो है दोबारा देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये टेस्ट लिख दिया मैंने, टेस्ट यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, टेस्ट एक्स लिखा है फिर नीचे टेस्ट लिख दिया, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, टेस्ट वाई कर लेना है, ठीक है। मैं अभी आगे बताऊंगा अभी। नेक्स्ट आपको क्या करना है, टेस्ट डॉट स्पीसीज जैसे आपको लिखा है मैंने, इसमें टेस्ट वाई में जो है स्पीसीज डाल देंगे जो टारगेट है, और टेस्ट एक्स में फीचर्स। फीचर्स और उसका तो आप याद कर लीजिए कि फीचर्स और टारगेट क्या होते हैं, ठीक है। टारगेट वो जो हमें बाद में प्रेडिक्ट करने पड़ेंगे। अब हमको करना है सबसे पहला मॉडल बनाएंगे हम कौन से एल्गोरिदम से, सपोर्ट वेक्टर मशीन एल्गोरिदम से। ये भी जो है हमको scikit learn में हमको मिल जाता है, ठीक है, scikit learn मॉड्यूल में S V M dot S V C. अब जो हमारा मॉडल जो है हमारा एक क्लासीफायर बन चुका है। अब क्या करना है, हमें इसे ट्रेन करना है। तो कैसे ट्रेन करेंगे, मॉडल डॉट फिट कमांड से, ठीक है, मॉडल डॉट फिट, और उसमें हम जो दोनों जो दो पेयर थे हमारे पास, ट्रेन एक्स और ट्रेन वाई, ठीक है, ट्रेन एक्स और ट्रेन वाई, कैपिटल और स्मॉल लेटर का ध्यान रखना, ट्रेन एक्स ट्रेन वाई। अब क्या होगा, इन दोनों को देखकर कि अगर इतनी लेंथ है इतनी विड्थ है तब क्या होगा तब क्या होगा, ऐसा करके जो है ये अब ट्रेन हो चुका है पूरा मॉडल। अब हम क्या करेंगे, प्रेडिक्ट करेंगे उस मॉडल से। तो हम क्या करेंगे, प्रेडिक्ट नाम का जो है एक हम वेरिएबल बनाएंगे, उसमें model dot predict test x जो हमको हमने स्प्लिट करा था बाद में, तो टेस्ट एक्स डालेंगे। फिर क्या करेगा ये टेस्ट वाई, यानी कि जो उसके जो टारगेट है कि कौन कौन सा जो है इसमें क्लासिफिकेशन कौन कौन सा है, कौन कौन से स्पीसीज है, वो प्रेडिक्टेड वेरिएबल में आ जाएंगे। अब हम क्या करेंगे, प्रेडिक्टेड और टेस्ट वाई, क्योंकि टेस्ट वाई हमको पहले से पता है कि इसमें कौन कौन से फ्लावर, कौन कौन से विड्थ के कौन कौन से फ्लावर हैं, तो हम क्या करेंगे, प्रेडिक्टेड वैल्यूज को और टेस्ट वाई को हम करेंगे कंपेयर। ठीक है, पहले मैं आपको प्रेडिक्टेड वेरिएबल दिखा देता हूँ। देखिए इसके अंदर जो है कुछ चीज़ें जो है वर्सिकलर, सेटोसा, वर्जिनिका, वर्सिकलर जो है ये सब प्रेडिक्टेड वैल्यू है, मतलब कि जो ये हमारा जो ये एल्गोरिदम है, जो हमारा प्रोग्राम है, इसने सब ये प्रेडिक्ट किए हैं। हम क्या करना है, मैट्रिक्स डॉट एक्यूरेसी, अब आपको क्या करना है, इसके अंदर आपको लिख देना है प्रेडिक्टेड कॉमा टेस्ट वाई, जो हमको पहले से पता है। अब क्या करेगा, जो पहले से पता है और जो अभी है उन दोनों को कंपेयर करेगा। ठीक है, लेकिन अभी एरर आ गया है, आ, तो यहाँ को हमको लिखना है एक्यूरेसी स्कोर लिखना है यहाँ को। ठीक है, तो यहाँ को मैं लिखता हूँ अभी, ओके, तो यहाँ को मैं लिखता हूँ एक्यूरेसी स्कोर एंड नेक्स्ट। तो अब आप देख सकते हो आपको चौरानवे परसेंट है हमको एक्यूरेसी मिली है, मतलब कि चौरानवे परसेंट जो है हमारा एक्यूरेट हमारा machine learning एल्गोरिथम काम कर रहा है। ठीक है, तो आप देख सकते हो जैसे मैट्रिक्स डॉट एक्यूरेसी स्कोर, ये जो एक फंक्शन है जो है इसकी एक्यूरेसी निकाल सकते हो। जीरो पॉइंट नाइन फोर आ रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि कम है, वो nine zero point nine four को हमको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, तो तब नाइन्टी फोर परसेंट एक्यूरेसी है। ठीक है, कंफ्यूज मत होना इसमें। फिर आप हम क्या करना है, दूसरा मॉडल बनाना है, डिसीजन ट्री नाम का एक दूसरा मॉडल बनाना है। अब जो है हमको क्या करना है, model is equals to decision tree classifier, हम डिसीजन ट्री बनाएंगे। ठीक है, मॉडल डॉट फिट, हमको दोबारा उसमें जो है ट्रेन एक्स और ट्रेन वाई डालने हैं, और इन दोनों को देखकर जो है ये मॉडल जो है दोबारा सीखेगा कुछ। फिर उस सीखे हुए से हम क्या करेंगे, दोबारा से वो वैल्यू प्रेडिक्ट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर जो है प्रेडिक्टेड वेरिएबल हमारा जो है यहाँ पर इसमें हम डालेंगे क्या, मॉडल डॉट प्रेडिक्टेड वैल्यू डालेंगे। इसमें हमको क्या करना है, टेस्ट एक्स डालना है, ताकि हमको जो टेस्ट वाई हो उसकी प्रेडिक्टेड वैल्यूज हमको मिले। फिर दोबारा हम टेस्ट वाई और प्रेडिक्टेड वैल्यू को क्या करेंगे, आपस में कंपेयर करेंगे। तो प्रेडिक्टेड हमारा जो वेरिएबल है वो इनिशियलाइज हो चुका है। हम क्या करेंगे, दोबारा से मैट्रिक्स डॉट एक्यूरेसी स्कोर से हम जो है सो दोबारा कंपेयर करेंगे। ठीक है, तो कंपेयर करते हैं इसे जल्दी से। यहाँ पर लिख देते हैं हम चलिए मैट्रिक्स डॉट एक्यूरेसी स्कोर।
ठीक है। पहले हमको लिख लेते हैं हम आपको स्कोर। ओके, तो हमारा एक्यूरेसी स्कोर हो चुका है। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर लिखना है प्रिडिक्टेड कॉमा टेस्ट वाई। अब इन दोनों को कंपेयर करेंगे। अब आप देख सकते हो उसमें भी हमको चौरानवे एक्यूरेसी मिली और उस वाले एल्गोरिदम में भी, यानी कि ये मान के चलिए कि हमको दोनों जो एल्गोरिदम है उनको हमको बिल्कुल सेम एक्यूरेसी जो है हमको मिली है, ठीक है। आप देख सकते हो सेम आप ऐसा लीनियर रिग्रेशन के लिए भी आप कर सकते हो, पर ऐसा हम इसमें ऐसा नहीं करेंगे। वो इसलिए क्योंकि जो लीनियर रिग्रेशन जो एल्गोरिदम है उसमें हमको क्या करना पड़ता है, लेबल एनकोडिंग करनी पड़ती है, ठीक है। तो वो क्या होता है वो आपका अगली वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि जो लीनियर रिग्रेशन है उसका जो एक्यूरेसी है वो कम भी है, उसकी एक्यूरेसी काफ़ी कम आती है। तो अगर आप अपने खुद का एक मॉडल बनाना चाहते हो, खुद आप उसको यूज करना चाहते हो अपने प्रोग्राम में एक artificial intelligence के रूप में, तो आप इस सपोर्ट वेक्टर मशीन और जो है ये डिसीजन ट्री डिसीजन ट्री तो फिर भी आप कम ही यूज करना, लेकिन सपोर्ट वेक्टर मशीन काफ़ी अच्छा है, आप उसे यूज कर सकते हो। फिर आपको बाद अगली वीडियो में मैं आपको के मीन्स और ये क्या कहते हैं लीनियर रिग्रेशन जो है मैं आपको ये जरूर बताऊंगा, क्योंकि उसके लिए जो है हमको ये कुछ लेबल एनकोडिंग करनी पड़ती है, ठीक है। तो नेक्स्ट अब हम क्या करेंगे, अगर आपको हमारी जो वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक ज़रूर करना, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। और अभी इस मॉडल इस जो हमारा डेटा सेट था आइरिस वाला, उसको आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो।
तो अगर अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए good bye.
Subscribe Logical Spot and press the bell icon for latest video updates.